दोस्तों चीन का नाम सामने आते ही कुटिलता और धोके बाजी की तस्वीर सामने आ जाती है पूरी दुनिया जानती है कि चीन एक ऐसा देश है जो सिर्थ खुद के स्वार्थ के सिवा कुछ भी नहीं सोचता है वहीं पूरी विश्व में भारत के छवी एक ऐसे देश की है जो खुद के बारे में सोचने से पहले दूसरों के लिए सोचता है भारत के सीमा पर आए दुन पर रिशानी खड़े करने वाला चीन अपनी हरकतों से बाज नहीं आता है वहीं अब बात आ रही है कि चीन एक बांध का निर्मान कर रहा है जिससे भारत के एक बड़े खशेतर में बाढ़ आ सकती है या फिर उसे सूखा गरस्ट किया जा सकता है इस वीडियो में मैं आपको चीन के इस बांध के बारे में बताऊंगा लेकिन उससे पहले आपको बता दूँ कि चीन अपनी विस्तारवादी नीकी के लिए पूरी दुनिया में बदनाम है वो दुनिया की सबसे शक्तिशाली ताकत बनने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है अभी हाल ही में भारती सीमा पर बस्तियां बसाने अरुनाचर प्रदेश के नाम बदनने और कश्मीर के हिस्से अक्साई चीन पर अपना हग जमाने जैसी चालों से पूरी दुनिया वाकिफ है इतना ही नहीं चीन पर पूरी दुनिया की अर्थ विवस्था को गिराने के लिए कोरोना महमारी तक पैलाने के आरूप लगे है चीन पर जैविक हत्यार बनाने के इल्जाम भी है जिससे वो पूरी दुनिया पर राज कर सके इन हत्यारों के बल पर वो अपने सामने खड़े हर देश को धराशाई करना चाहता है दोस्तों इतना ही नहीं अब ये खबरें भी आ रही हैं कि चीन ने क्लाइमेट कंट्रूल को डेवलप किया है इसके बल पर वो जहां भी चाहे बारिश करा सकता है इतना ही नहीं वो जिस इलाके को चाहे अकाल से ग्रस्त कर सकता है यानि कि वहां के बादलों का पानी खीच कर वो कहीं और जगह ले जा सकता है वहीं बताये जा रहा है कि चीन अपनी इस तकनीक का इस्तमाल भारत के खिलाफ करने जा रहा है सूत्रों का कहना है कि चीन ब्रह्मपुत्र नदी पर बांध बनाने की तैयारी कर रहा है इसके बाद चीन जब चाहे उसका पानी इस्तिमाल कर सकेगा और जब चाहे छोड़ सकेगा ये बांध भारत के लिए सही नहीं माना जा रहा है कहा जा रहा है कि इसके बाद भारत को कई परिशानियों का सामना करना पड़ेगा जैसे कि जब भी चीन इस बांध के जरीय पानी छोड़ेगा तो भारत के एक बड़े हिस्से में बाड़ आ जाएगी इतना ही नहीं वो जब चाहे इस बांध के पानी को रोग कर रख सकता है जिससे भारत में सूखा पढ़ने के आसार है चीन क्लाइमिट कंट्रोर टेक्निलोजी से पहले एक स्टेल्थ हत्यार बना रहा है जिससे वाटर बम कहा जा रहा है दोस्तों फिलाल पूरी दुनिया में सभी देशों में एक दूसरे पर राज जमाने की होड मची हुई है भविश्य में ये और बढ़ने वाली है इसमें देश सीधे तोर पर एक दूसरे पर हमला नहीं करेंगे वो छिप कर वार करेंगे क्योंकि वो सामने से वार करते हैं तो फिर घिर जाएंगे जैसे रूफ को यूटरिन पर हमला करने को लेकर प्रतिबंधों का सामना करना पड़ रहा है ऐसे प्रतिबंधों से बचने के लिए स्टेल्थ टेक्नलोजी को काम मिलिया जाएगा जिसमें छिप कर गुप्त रूप से वार किया जाएगा और इसी गुप्त वार का एक हिस्सा है ये चीन का वाटर बॉंग जो एक बांध के रूप में भारत पर वार करने वाला है जिससे वो बारिश का पानी इतना स्टोर कर लेगा कि जब वो इसे खोलेगा तो भारत के जो तबाही मचेगी उसके बारे में शायद ही कोई सोच पाया होगा विशिशग्यों की माने तो इस बांध के बन जाने के बाद भारत बांगलादेश समेद कई पड़ोसी देशों को सूखे और बार दोनों का सामना करना पर सकता है इस मेगा डैम के निर्मान के बाद सब कुछ चीन पर निर्भर करेगा उन्हें आशंका है कि चीन जब चाहेगा बांध का पानी रोग देगा और कभी भी बांध के दर्वाजे खोल देगा इससे पानी का बहाँ तीजी से भारत के उतरी पूर्वी राज्यों की तरफ आएगा इसके बाद अरुनाचल पदेश असाम समेट कई राज्यों में भायानक बाढ़ आ सकती है तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं कि वाटर बम क्या है और ये कैसे भारत में सर्वनाश ला सकता है यहां आपको बता दें कि चीन इस ब्रह्मपुत्र नदी पर पहले ही कई बाढ़ बना चुका है इससे वो बहारी मातरा में बिजली को अत्पादन भी करता है इतना ही नहीं चीन ने अपने देश में कुल पचास हजार बाढ़ बना रखे है इसके साथ ही दुनिया का सबसे बड़ा बाढ़ चीन में ही है जिसका नाध थ्री गॉर्जेस डैम है इंटरनेशनल वाटर पावर एंड डैम कंस्ट्रक्शन पत्रिगा के मताबिक ये बाढ़ दो दिशमलव तीन किलो मीटर लंबा 115 मीटर चोड़ा और 185 मीटर उचा है ये बाढ़ दुनिया का सबसे बड़ा पन बिजली बाढ़ है चीन के हुबई प्रांथ में यांगजी नदी पर बना हुआ ये बाढ़ दुनिया की तीसरी सबसे लंबी नदी माने जाती है और जिसकी लंबाई 6,000 किलो मीटर से भी जादा है कहा जाता है कि इस विशाल का एबान को बनाने में धाई लाग करोर रुपे से भी जादा की लागत आई है इसे बनाने में कुल 18 साल का लंबा समय लगा है इसके निर्मार का काम साल 1994 में शुरू हुआ था और 2012 में ये बन कर तैयार हो गया था कहते हैं कि 3 गॉर्जस टैम बनाने में 4,63,000 टन स्टील का इस्तिमाल हुआ इतनी स्टील में तो कई एफिल टावर खड़े किये जा सकते हैं चीन का ये टैम अमेरिका के माहान हुवर डैम से 11 गुणा अधिक बिजली पैदा कर सकता है एक अनुमान के मुताविक इसमें 22,400 मेगावाट और जा उत्पन करने की शमता है यानि बिजली के उत्पादन में इसका कोई जवाब नहीं है कहा जाता है कि इस बांद के जलाशे में इतना पानी घटा किया गया है कि इससे प्रित्वी का जनत्वा घूर प्रभावित हो गया है इसकी वजह से प्रित्वी के घूमने की गती कुछ धीमी पड़ गई है प्रित्वी के घूमने की गती धीमी होने से एक दिन का समय दशमला शून्य छे माइक्रो सेकंड्स बढ़ गया है यानि अब दिन थोड़ा लंबा हो गया है इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि इस बांध की बनने की वज़ा से उत्तरी और दक्षनी ध्रू भी अपनी अपनी जगा से दो-दो सेंटीमीटर खिसक गए है जबकि अन्य ध्रूमों पर प्रित्वी थोड़ी सी चप्टी भी हो गई है वहीं अब वो ब्रह्मपुत्र नदी पर दुनिया का सबसे बड़ा बांध बनाने की तैयारी का रहा है चीन ने तिब्बत में एक मेगा डैम बनाने की योजना बनाई है ये बांध इसलिए बनाय जा रहा है ताकि चीन दुनिया का सबसे बड़ा पावर स्केशन बना सके। चिन्ता की वज़ा है ब्रह्मपुत्र नदी का इस बांध में शामिल होना। चीन की तरफ से इस हाइड्रो पावर पोजेक्क का एहलान भारत के लिए परिशानिया बढ़ाने वाला है। इसकी सबसे बड़ी चिंता नदी की स्थिती है। चीन में ब्रह्मपुत्र नदी को यार लंग जैंग मो नदी कहा जाता है। ये नदी तिबबत के इलाके के काफी नजदीक से होकर गुजरती है और फिर अर्माचिर प्रदेश में प्रवेश करती है। इसे यहां सियांग और असम में ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जाना जाता है। गम्म पुत्र नगी तिब्बत से शुरू होकर भारत और बंगलादेश से होते हुए बंगाल की खाड़ी में जाकर मिल जाती है। इस दोरान ये करीब 2900 किलोमीटर की यात्रा करती है। भारत में इस नगी का एक तिहाई पानी आता है। इसके जरीए उत्तर पूर्वी जादा बिजली पैदा की जा सकेगी। इतना ही नहीं इस बान में पानी की स्टोरीग छमता भी कई गुणा होगी। थ्री जॉज डैं के बनने के बाद करीब 14 लाख लोगों को अपने घर को छोड़कर दूसरी जखा जाना पड़ा था। प्रहमपुत्र के आसपार चीन मे बलकि कई और देशों से इसकी सीमा भी जुड़ती है। तीसरा धुव कहे जाने वाले तिबबत के पठार पर बर्व पिखलने और जल्द स्रोतों से चीन, भारत और भूटान की करीब 1.8 अरब की आबादी की प्यास बुचती है। हाला कि चीन का कहना है कि वो अपने पड यही खतरा भारत और बांगलदेश पर भी मनराने लगा है। दोस्तों वहीं ये सवाल भी आता है कि भारत चीन किस कदम का क्या जवाब देगा। तो दोस्तों विशेशग्यों का कहना है कि चीन की तरफ से आने वाली नगी के एंट्री पॉइंट पर एक डैम बना दिया ज जिससे बिजली बनाई जा सके, वहीं चीन अगर बांग बनाता है तो उसके द्वारा छोड़ा गया पानी, भारत इस बांग से कुछ हद तक रोक सकता है, जिससे यहां होने वाली तबाही को रोका जा सकता है। चीन की ये हरकत मानवे दृष्टी से सही नहीं मानी जा रही है, आज भले ही चीन शक्तिशाली होता जा रहा है, लेकिन फिर भी चीन को इसका सबक मिलता ही रहता है, उसने पूरी दुनिया को तबहा करने के लिए कोरोना जैसी महमारी खैला गी थी, लेकिन उसकी चपेट में वो खुद भी आ गया था, वहाँ भी बड़ी संख्या में लोगों की मौत हो गई थी, अब ऐसे में चीन को सबक सिखाने के लिए उसका पहिशकार करना शुरू कर देना चाहिए, जिससे चीन को उसकी गलतियों की सजा मिल सके